अस्ट्रिलिया को 2-1 से हराने के बाद भारत और साउथ अफरिका के बीच में हम सभी लोगों को 3 T20 मुकाबलू की सीरीज देखने को मिलने वाली है और इस सीरीज का पहला मुकाबला हमें 28 तारीक को तिरुवननपुरा में स्टार्ट होते वे देखने को मिलेगा लेकिन इस म हार्दिक पांडिया अपनी मर्जी से तो बाहर नहीं हुए लेकिन BCCI के द्वारा हार्दिक पांडिया को रेस्ट करने की सला दी गई है क्योंकि यह काफी जादा इंजरी प्रोन रहते हैं और ऐसे में BCCI नहीं चाहती कि ऑस्ट्रेलिया में होने वाली 20 वर्ल्ड कप से प बाहर हो चुके हैं उनकी रिप्लेस्मेंट के तौर भारत की टीम में स्रेया सायर को शामिल कर लिया गया है जो कि सिर्फ साउथ अफ्रिका सीरीज के लिए ही भारत की टीम का हिस्सा बनेंगे इसके बाद जो आखरी प्लेयर है वह है मोहमत शमी मोहमत शमी सारे लोग चाहत और इस सीरीज में आपको खेलते वे रज़र आएंगे कॉमेंट करके आप लोग बताईए साउथ अफ्रिका के खिलाप होने वाली सीरीज में आप लोगों के हिसाब से क्या प्लेइंग 11 होनी चाहिए इसके साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को जरूर कीजिए अबस्क्राइब